सर, स्पोर्ट्स के बारे में आपका क्या विचार है? इसके कंपटीशन के बारे में क्या इसमें दूसरों से आगे निकलने की भावना नहीं है? हम छोटे बच्चों को स्पोर्ट्स की ओर कैसे ले जाएं? आप क्या कहेंगे? क्या इसका मकसद जीतना है?
देखिए, जीतना सिर्फ एक इच्छा है, खेल प्रक्रिया है, बल्कि प्रक्रिया ही खेल है। अगर आप प्रक्रिया को सही तरह से नहीं करेंगे तो जीतना सिर्फ एक इच्छा ही रहेगी। फुटबॉल वर्ल्ड कप में सभी बत्तीस टीमें जीतने की इच्छा से आईं, मगर सिर्फ एक टीम जीतती है, क्योंकि उन्होंने प्रक्रिया को सही तरीके से हैंडल किया, इसलिए नहीं कि उनकी इच्छा दूसरों से अधिक मजबूत थी। तो इस संस्कृति में हमने हमेशा प्रक्रिया पर जोर दिया है, मगर आज हम दूसरों की नकल में एक गोल ओरिएंटेड सोसाइटी बन गए हैं। इसका मतलब है कि हमारी इच्छा प्रक्रिया से अधिक अहम हो गई है। अगर आप प्रक्रिया को सही तरह से करेंगे तो नतीजे मिलेंगे। अभी यहाँ फूल हैं। अगर आपको अपने बगीचे में फूल चाहिए तो फूल फूल का जप करने से फूल नहीं आएंगे। अगर आपको बगीचे में फूल चाहिए तो आपको ख्याल रखना होगा मिट्टी का, खाद, पानी और धूप का। मिट्टी फूल की तरह नहीं दिखती। खाद की गंध निश्चित रूप से फूल जैसी नहीं होती। न पानी फूल की तरह होता है, न ही धूप। लेकिन अगर आप इन चीजों को सही तरह से संभालें तो फूल खिलेंगे। फूल सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलते हैं जो प्रक्रिया को ठीक से संभालते हैं। दुर्भाग्य से हमने अपना ध्यान लक्ष्य की ओर कर दिया है। योग में एक कहावत है, योगिक संस्कृति में ये एक बहुत बुनियादी प्रक्रिया है। हम कहते हैं कि अगर आपकी एक आंख मंजिल पर है तो आपके पास रास्ता खोजने के लिए सिर्फ एक आंख है, जो काफी इनएफिशिएंट है। अगर आप रास्ता खोजने के लिए दोनों आंखों का इस्तेमाल करेंगे तो समय और आपकी शक्ति और काबिलियत के मुताबिक आप वहां पहुंच जाएंगे जहां आपको पहुंचना है। आपको ये परवाह नहीं है कि कौन कहां पहुंच रहा है। सवाल सिर्फ ये है कि आप अपनी पूरी क्षमता में काम कर रहे हैं। जीवन बस यही है। तो अगर मैं आपसे बेहतर होना चाहता हूं या किसी और से बेहतर होना चाहता हूं, तो मान लीजिए अगर मेरे सामने कोई लंगड़ा आदमी है तो मैं उससे थोड़ा सा तेज चलकर समझूंगा कि मैं बहुत बढ़िया कर रहा हूं। यह बहुत जरूरी है कि एक इंसान खुद पर ध्यान केंद्रित करे और अपनी खुद की पूरी क्षमता को खोजे। कोई दूसरा क्या कर रहा है इससे आपका कोई लेना देना नहीं है। दूसरा जो कर रहा है उसका आप आनंद ले सकते हैं, मगर जैसे ही आप चिंता करने लगते हैं कि वो मुझसे बेहतर कर रहे हैं या मैं उनसे बेहतर होना चाहता हूं, आप अपने जीवन में ढेर सारी गैर जरूरी भावनाएं ले आते हैं जो एक बहुत ही बुनियादी तरीके से आपको नुकसान पहुंचाती हैं। अपने जीवन में अगर हम वो नहीं करते जो हम नहीं कर सकते, ये कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर हम वो नहीं करते जो हम कर सकते हैं तो हम एक तबाही हैं।
तो अगर कुछ करते समय मेरी नज़र हमेशा इस पर रहती है कि आप क्या कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से मैं वो नहीं कर पाऊंगा जो मैं कर सकता हूं और मैं एक तबाही बन जाऊंगा। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि मैं वो हर चीज करूं जो मैं कर सकता हूं। और अगर आप कुछ अलग कर रहे हैं तो मैं सिर्फ किसी और की कामयाबी को देखने की खुशी के लिए कभी-कभार आपको देख सकता हूं। लेकिन अगर आप इसे लेकर चिंतित हैं कि किसी और से बेहतर कैसे हों, तो आप किसी की कामयाबी का आनंद नहीं ले सकते, न ही आप अपनी सफलता का आनंद ले सकते हैं।